ओके, तो जो poem अभी हम करने वाले हैं इसका नाम है Night of the Scorpion और ये Nissim Ezekiel ने लिखा है। बहुत ही फेमस ये poem है, है ना। देखिए poem किस बारे में है। poem है एक, एक नरेटर जो हमारा ऑथर है, उसकी माँ सफ़र कर रही है ना, उसकी माँ को स्कॉर्पियन ने, बिच्छू ने काटा है and she is going through pain, है ना। ये विलेज, विलेज सेटिंग है, तो जो हमारा ऑथर है, जो नरेटर है, ही इज़ वॉचिंग कि कैसे उसकी मम्मी जो है वो तड़प रही है, वो जो लोग विलेजर्स हैं वो कैसे रिएक्शंस दे रहे हैं, कैसे उसके फादर जो है, जो बहुत ही स्केप्टिक पर्सन है, बहुत ही रैशनल पर्सन है, वो कुछ भी कर रहे हैं ना, कोई भी अगर टोटका वगैरह मिल रहा है कि इससे जो उनकी पत्नी है वो बच जाएंगी, so he is trying that, है ना। और हमें एंड में एक मदर का पर्सपेक्टिव मिलता है कि ये सारा इतना सब सफ़र करने के बाद भी what she thinks about all this, है ना। poem बहुत ही इरेगुलर फॉर्म में है, है ना। सो हमें राइम स्कीम देखने को नहीं मिलता, हमें, आ, हमें फॉर एग्जांपल अभी जो फर्स्ट स्टैंजा है फोर लाइन का है, सेकंड स्टैंजा जो होगा वो थ्री लाइन का होगा ना, ऐसे इरेगुलरिटीज हमें देखने को मिलती हैं। अगर हम poem की बात करें तो देखिए फर्स्ट फोर लाइन्स है, I remember the night my mother was stung by a scorpion. तो मुझे वो रात याद है जिस रात को मेरी मम्मी को, मेरी मदर को एक बिच्छू ने काटा था, है ना, डंक मारा था। Ten hours of steady rain had driven him to crawl beneath the sack of rice. तो देखिए दस घंटों से, दस घंटों से रेन बराबर गिर रहा है ना, बारिश हो रही है। सो वो जो स्कॉर्पियन है काटने के बाद वो क्या करता है, वो एक सैक ऑफ राइस, एक, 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 जहाँ राइस के से, से, पोटले में या you can say एक बैग में, है ना, बस्ते में वो घुस जाता है ना, उसके नीचे वो चला जाता है। उसने इस पॉइंट पे ऑलरेडी काट लिया है ना। Parting with his poison, flash of diabolic tail in the dark room, he risk the rain again, है ना। तो अब जो वो, जो स्कॉर्पियन है, है ना, देखिए स्कॉर्पियन को भी तो डर लग रहा है कि कोई ना कोई आके इसको मार देगा, है ना। He also wants to flee. तो वहाँ पे वो कर क्या रहा है, वो अपने, वो अपने जो उसने पॉइजन, जो उसने डंक मारा है लेडी में, है ना, ऑथर के मदर में, उससे वो दूर जा रहा है, वो पार्ट कर रहा है। पार्टिंग मतलब दूर जाना, टाटा बाय बाय बोलना है ना। सो वो अपने पॉइजन को टाटा बाय बाय बोल रहा है, मतलब वहाँ से आगे जा रहा है ना। Flash of diabolic tail in the dark room. तो बाहर बिजली कड़कती है, बिजली चमकती है, और एज you know जब बिजली चमकती है तो आपको सब कुछ दिखाई देता है ना। तो एक फ्लैश आता है, एक फ्लैश मतलब जो लाइटनिंग है, लाइटनिंग होती है, और उसका जो टेल है वो इस डार्क रूम में दिखाई देता है ना। अगर आप टॉर्च लेके किसी के ऊपर मारो, है ना, तो उसका जो छाया है वो आपको दीवार पे दिखाई देगा। Same he risk the rain again. तो वो जो स्कॉर्पियन है वो रेन में जाना, मतलब वो रिस्क करता है कि या इससे यहाँ पे रहने से बेटर है मैं बाहर कहीं जाऊँ, है ना, रिस्क में। आ, तो उसने रिस्क लिया कि मैं बाहर बारिश में जाऊँ, है ना, ताकि अगर, अगर अंदर रहा तो कोई ना कोई आके मुझे मार डालेगा, है ना। अब आते हैं The peasants the peasants came like swarms of flies and buzzed the name of God a hundred times to paralyze the evil one, है ना। देखिए यहाँ पे यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि जो वहाँ के पीजेंट्स हैं, जो कॉमन विलेजर्स हैं, उनका माइंडसेट कैसा है ना, वो क्या सोचते हैं। So they came like swarms of flies, है ना, जिस तरह से मक्खियों का जो झुंड है वो आता है, उसी तरह वो आए। एंड बज्ड, बज मतलब वो जो साउंड जो वो निकालते हैं ना, जो फ्लाइज जो है जब वो उड़ते हैं तब जो साउंड वो निकालते हैं बज, वो वाला साउंड है बज, है ना। Buzzed the name of God a hundred time, तो उन्होंने सौ बार भगवान का जो नाम है वो लिया। किस लिए लिया? To paralyse the evil one, ताकि जो वो स्कॉर्पियन है, द इविल वन स्कॉर्पियन, वो पैरालाइज हो जाए। देखिए तब के टाइम में एक मान्यता थी, मान्यता ये थी कि अगर आपने बिच्छू को रोक दिया है ना, अगर बिच्छू ने चलना बंद कर दिया तो जो पॉइजन उसने इंसर्ट किया है किसी पर्सन के अंदर, वो पॉइजन भी चलना बंद कर देगा, है ना। सो मान्यता ये था कि अगर अगर मैंने फॉर एग्जांपल मुझे अगर बिच्छू ने काटा तो अगर बिच्छू को मैंने रोक दिया है ना, उसे कहीं जाना नहीं दिया, अगर उसको मैंने रोक दिया, वो चल नहीं रहा, अब बिकॉज वो नहीं चल रहा तो मेरे अंदर मेरे जो जो उसका पॉइजन है मेरे अंदर वो भी चलना बंद कर देगा, वो भी वहीं पर रुक जाएगा, है ना। ये मान्यता थी एंड ये यहाँ पे हमें दर्शाता है। With candles and with candles and with lanterns throwing giant scorpion shadows on the mud baked wall, है ना। तो ये जो मड से बना हुआ वॉल है, इसके ऊपर हमें छाया दिख रही है। सब लोग जो है वो लोग कैंडल्स लेके, लैंटर्न्स लेके, है ना, आ, कुछ भी जो उनको मिल जाए जिससे रोशनी हो सकती है वो लेके वो स्कॉर्पियन को ढूंढ रहे हैं। क्यों ढूंढ रहे हैं? ताकि इसको पकड़ पाए, है ना, बिकॉज उनको लगता है कि अगर वो नहीं चलेगा तो जो पॉइजन है वो भी रुक जाएगा, है ना। तो वो वो जो है ढूंढ रहे हैं ना स्कॉर्पियन को, इस बिच्छू को वो ढूंढ रहे हैं। एंड जो उसकी छाया है ना, बिकॉज सबके हाथ में ला, लालटेन है, तो कभी-कभी क्या होता है, मतलब यहाँ पे बोलने का तात्पर्य ये है कि सब लोग ढूंढ रहे हैं, सो जो छाया है स्कॉर्पियन की वो किसी दीवार पे जाके लग जाएगी, है ना। मतलब लाइट से, कैंडल से या लैंटर्न से जो लाइट आ रही है वो लाइट जाके लगेगी स्कॉर्पियन को और उसकी छाया जो है वो दीवार पे बन जाएगी, है ना। They search for him, he was not found, लेकिन वो मिला नहीं, कोई उसे खोज नहीं पाया। They click their tongue with every movement movement that the scorpion made, his poison moved in mother's blood, they said. तो उन्होंने बोला कि जैसे जैसे वो स्कॉर्पियन जो है वो आगे चल रहा है, वो स्टेप्स ले रहा है, वैसे वैसे जो मम्मी का ब्लड है, जो जो हमारे ऑथर के मदर का ब्लड है, उसके अंदर जो पॉइजन है वो भी मूव कर रहा है, वो भी मिक्स हो रहा है ना। ओके, नेक्स्ट स्टैंजा है may he sit still they said. और उन्होंने कहा कि काश वो जो स्कॉर्पियन है वो चुपचाप कहीं बैठा जाए, बैठ जाए ना, बिकॉज अगेन मान्यता इनकी वही है कि अगर वो रुक जाएगा पॉइजन रुक जाएगा। May the sins of your previous birth be burned away tonight, they said. तो अब ये माँ के लिए है ना, जो बाकी विलेजर्स हैं उनमें से कुछ लोग जो है वो मम्मी को ये बोल रहे हैं, मदर को ये बोल रहे हैं कि मे द सिंस लाइक जो आपने पाप किए थे इससे पिछले जन्म में ना, प्रीवियस बर्थ में जो आपने पाप किए थे वो धुल जाएंगे, बी बर्नड अवे टुनाइट, है ना, वो जल जाएंगे आज। तो आज जो आपको ये पेन हो रहा है ये शायद से पिछले जन्म के आपके कर्मों का फल है ना, पिछले जन्म में जो आपने पाप किए थे उसका फल है, है ना। May your suffering decrease the misfortunes of your next birth. और आप जो ये सफ़र कर रही है ना, कुछ लोग क्या कहते हैं कि आप जो ये सफ़र कर रहे हैं, आप जो ये कष्ट भोग रहे हैं, ये आपके जो नेक्स्ट बर्थ में, मतलब जो आपका नया जन्म होने वाला है, जो आपका नेक्स्ट जन्म होने वाला है, उसमें आपके जो मिस, आपके जो आपको आपको कम मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा, है ना, आपके मिसफॉर्चून्स जो है वो डिक्रीज हो जाएंगे, है ना, आपको कम कष्ट करना पड़ेगा। तो कुछ लोग ये बोल रहे हैं। May the sum of all evil balanced in this unreal world. और कुछ कह रहे हैं कि इससे जो है, जो ईविल है ना, अब, अब बात यह है कि कुछ लोग अच्छे होते हैं, मतलब अच्छे का दल है और ये बुरों का दल है ना, मैं इनके अंदर बैलेंस बना रहे हैं ना, बैलेंस बना रहे हैं। तो कुछ लोग ये भी बोल रहे हैं कि may the sum of all evil, मतलब प्लस अगर आप सारे के सारे ईविल को प्लस कर दोगे, balance in this unreal world, वो, वो बैलेंस रहे ना, वो ऐसा नहीं कि ईविल जीत जाए, ऐसा नहीं कि uh, जो, जो अच्छे लोग हैं वो जीत जाए, वो बैलेंस रहे ना। May the sum of all evil balance in this unreal world. आगे चलते हैं, against the sum of good. हाँ, तो against the sum of good, ये आपको ऑलरेडी पता है कि अगर मैं सारे के सारे ईविल्स को प्लस कर दूं ये इक्वल रहे, अगर मैं सारे के सारे गुड को प्लस कर दूं, है ना, तो ये बैलेंस बना रहे, यू नो, वो ये बोल रहे हैं। uh, हाँ, sum of good become diminished by your pain. तो जो ये जो हाँ, ये जो आ, आपका पेन है, आप जो ये पेन एक्सपीरियंस कर पा रही है ना, आप जो ये दर्द में है, उससे जो ये सब है वो डिमिनिश हो जाए ना। Sum of all evil balance in this unreal world against the sum of good become diminished. तो जो आपका जो पाप का संख्या है ना, जो ईविल का संख्या है, वो और कम हो जाए कंपेयर टू जो गुड का संख्या है ना, बिकॉज आप पेन एक्सपीरियंस कर रही है ना, आपके पेन एक्सपीरियंस करने की वजह से जो गुड है वो जीत जाएंगे, है ना। Anyway, may the poison purify your flesh of desire and your spirit of ambition, they said. तो उनमें से कुछ ये भी, ये भी कहते हैं कि आपका जो ये फ्लेश की इच्छा है ना, जो, जो मटेरियलिस्टिक आपका साइड है ना, जहाँ पे आप फ्लेश की इच्छा में है ना, और एक पर्सन, हम शादी करते हैं इसी रीज़न की वजह से है ना, फ्लेश की इच्छा है ना, आपके डिज़ायर्स की इच्छा, तो ये आपकी जो डिज़ायर्स है उनको प्योरीफाई कर देगा, है ना, कुछ लोग ये बोल रहे हैं। And your spirit of ambition, और अगर आप, आप एम्बिशियस पर्सन हैं तो उसे भी ये प्योरीफाई कर देगा ना, because it it was use to like, हम ये बिलीव करते थे कि जो एम्बिशियस पर्सन होते हैं वो अच्छे नहीं होते हैं ना, स्पेशली लड़कियाँ, एंड uh, जो uh, आपके डिज़ायर्स है वो आपका पतन का कारण बनते हैं ना, तो दोनों ही चीज़ यहाँ पे मैंशनड है। And they sat around on the floor with my mother in the centre. और वो लोग क्या, उन लोगों ने क्या किया, मदर के अराउंड वो लोग uh, इकट्ठा हो गए, सो वो लोग बैठ गए है ना, और जो बीच में है उसे जो मम्मी है वो लेटी हुई है ना। They sat around on the floor with my mother in the centre, the peace of understanding on each face. और सबके फेस में, सबके चेहरे पे हमें दिख रहा था कि सब परफेक्टली अंडरस्टैंड कर रहे हैं, सब परफेक्टली पीसफुली अंडरस्टैंड कर रहे हैं कि क्या चल रहा है ना, सबको पता है, सबके लिए फिगर्ड आउट है ना। किसी को लगता है ये पुनर्जन्म के पाप धुल रहे हैं, किसी को लगता है ये अगले आने वाले जन्म के जो पाप है वो कम हो रहे हैं, है ना। सबके अपने मन में अपना अपना जो नरेटिव है वो क्लियर है।
Okay, more candles, more lanterns, more neighbourhood, neighbours, है ना, more insects and endless rain. तो और कैंडल्स आए, मतलब और जो लोग हैं वो लैंटर्न लेके आए, कैंडल्स लेके आए, है ना, और नेबर्स यहाँ पे आए, है ना, जमघट हो गई है ना। जब गाँव में कुछ ऐसा होता है तो सब लोग आ जाते हैं ना। मोर इंसेक्ट्स, और बिकॉज कैंडल्स आए, लैंटर्न्स आए, तो इंसेक्ट्स भी आएंगे, है ना, उनको फॉलो करते करते। एंड एंडलेस रेन, और जो रेन है वो ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेता, है ना। My mother twisted through and through groaning on a mat. और जो इसकी मदर है जो पेन में है, शी इज़ ट्विस्टिंग, है ना, लाइक अगर आप बहुत दर्द में हैं तो आप क्या करते हैं, आप अपने बॉडी को ट्विस्ट करते हैं ना, आप आपसे एक जगह पे एक, ए, एक, एक, एक तरह से आपको लेटा हुआ आपको आ, अच्छा नहीं लगता है ना, मतलब लाइक आपको लगता है कि नहीं नहीं अंदर कुछ आ, से से बहुत ही लाइक क्रैम्प टाइप का आता है ना, सो आप, आप मुड़ते हो एक तरह से ना। Okay, my mother twisted and through and through and groaning on a mat. और वो एक चटाई के ऊपर, मैट के ऊपर लेटी हुई थी, उसके ऊपर वो ग्रोन कर रही है, है ना, उससे आवाज़ निकाल रही है, कराहने की आवाज़ वो निकाल रही है बिकॉज दर्द में है, है ना। My father sceptic rationalist trying every curse and blessing, powder, mixture, herb and hybrid, he even poured a little paraffin. तो यहाँ पे क्या हुआ, जिनके फादर हैं वो एक स्केप्टिक पर्सन है ना, जो रैशनलिस्ट पर्सन है, रीजन बेस्ड पर्सन है, बट वो भी इस मुश्किल की घड़ी में जब अपने के ऊपर बात, बात आना आई तो वो सब कुछ ट्राई करने के लिए रेडी है ना। He is trying every curse, देखते हैं ना, कर्स, ब्लेसिंग, पाउडर यूज़ कर लिया, मिक्सचर यूज़ कर लिया, हर्ब यूज़ कर लिया, कोई हाइब्रिड है ना, कोई मिक्सचर जो है वो भी यूज़ कर लिया, और लास्ट में उन्होंने जो है पैराफिन मतलब जो केरोसिन है, ऑयल है, वो भी थोड़ा सा छिड़क के उस पर आग लगा दी ना। He even poured a little paraffin upon the bitten toe, है ना, तो जहाँ पे काटा है, जिस टो के ऊपर काटा है उसके ऊपर उन्होंने तेल डाला, पैराफिन मतलब केरोसिन डाला, and put a match on it, और उसके ऊपर आग लगा दी, है ना, कि शायद से आग से वो ठीक हो जाए, है ना, आग से जो पॉइजन है वो जल जाए। I watch the flame feeding on my mother, और मैंने देखा कि जो मैं देख रहा था ये सब, है ना, मैं देख रहा था कि कैसे जो आग है वो मेरी माँ को निगल रही है ना, कैसे उनके ऊपर आग लग रही है। I watch the holy man perform his rites to tame the poison with an incantation या इंचैंटेशन, जो भी आप बोलना चाहें। तो मैंने एक होली मैन को देखा है ना, एक जो जो पर्सन ये बोल के आया था कि मैं ठीक कर दूंगा, मैं you know भगवान वाला आदमी हूँ ना, मुझे ये सब आता है। एंड ही सेड कि मैं जो एक इंचैंटेशन मैं परफॉर्म करूँगा, है ना, मैं एक मंत्र पढ़ूंगा और उससे जो ये पॉइजन है वो मेरे वश में आ जाएगा, मैं इसे बाहर निकाल दूंगा। मैंने ये भी उसे करते हुए देख लिया है ना। After twenty years, sorry, after, after twenty hours it lost its sting. और ये जो काटने से लेकर अब तक बीस घंटे हो चुके हैं ना, बीस घंटों के बाद जो है वो जो जहर है, वो जो स्टिंग है वो ख़त्म हो गया ना। सो मॉम बच गई, बीस घंटे लगे एंड देन वो ठीक हो गई है ना। It lost its its sting.
My mother only said thank God the scorpion picked on me and spared my children. और जो माँ है उसकी मन से सिर्फ, उसके अंदर से सिर्फ एक बात निकली कि धन्यवाद भगवान कि स्कॉर्पियन ने मुझे काटा है ना और मेरे बच्चों को छोड़ दिया ना, बिकॉज अगर बच्चों को काट ली थी तो माँ को कितना दर्द होता है ना। सो हमें देखने को मिलता है कि एक माँ का जो दिल है, है ना, इसके अंदर वो परफेक्टली पोर्ट्रेड है कि इतना बीस घंटे से वो सफ़र कर रही है ना, वो ग्रोन कर रही है, वो यहाँ से वहाँ मुड़ रही है, एंड फिर भी उसके मन के अंदर सिर्फ एक ही थॉट है कि जो मेरा जो, जो स्कॉर्पियन है उसने मेरे बेटे के मतलब मेरे, अ, बच्चों को है कुछ नहीं किया, मुझे किया, थैंक यू, है ना, उन-, उन्हें, उन्हें बख्श दिया बेसिकली। सो ये रहा poem, बहुत ही ब्यूटीफुल poem है ना। हमें, अ, हमारी सोसाइटी के लोगों के बारे में पता चलता है कि कैसे हमारी सोसाइटी जो है उस, उनके, उनके प्रेजुडाइसेस है, उनके अपने मन में ऑलरेडी मेड व्यूज़ है ना, रिलीजन की वजह से, मे बी, अ, सुपरस्टिशियस की, अ, सुपरस्टिशंस की वजह से, है ना, जो भी है। और हमें ये देखने को मिलता है कि माँ का जो प्यार है वो कितना प्योर है ना। Father even though he he was a sceptic, skeptic person and a rationalist person, tried everything जब उनके अपने लव्ड वन की बात आई है ना। So we see the, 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 the connection of a, of a family है ना, फैमिली में कितना पावर होता है ना। बट वी ऑल्सो सी कि, uh, से एजुकेशन अगर ना हो तो क्या होता है ना, सोसाइटी, uh, के जो डिफरेंट डिफरेंट लोग हैं वो अपने कैसे कैसे अपने नैरेटिव्स जो है वो सामने लाते हैं। तो ये बहुत अच्छी poem थी, poem है, है ना। uh, poem का नाम है, uh, Night of the Scorpion और ये Nissim Ezekiel ने लिखा है ना। आई होप कि आपको ये पसंद आया होगा। Thank you for watching.